हेलो फ्रेंड, ईशु सहाय, स्वागत है मेरा ekka kitchen में। आज हम बनाएंगे lamington। lamington की रेसिपी को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है ये देख लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। इसके लिए मैं दो अंडा को तोड़ ली हूँ और इस तरीके से विस्कर की सहायता से अच्छा से फेंट लेंगे। जितना अच्छा से हम लोग अंडा को फेंटेंगे उतना ही हम लोग का केक फुला फुला बनेगा। तो इसीलिए अंडा को अच्छा से फेंट लेंगे और इसमें आप डाल देंगे एक कप पिसी हुई चीनी और साथ में डाल देंगे एक कप रिफाइंड तेल। सारे मेजरमेंट मैं चाय वाला कप से कर रही हूँ क्योंकि सबों के घर में तो मेजरिंग कप नहीं होता है, इसीलिए मैं चाय वाला कप से माप तोल करके आज की रेसिपी बनाऊंगी। तो इस तरीके से हमें तेल और चीनी को भी डाल के अच्छा से फेंट लेंगे। जितना अच्छा हम लोग फेंटेंगे उतना ही अच्छा हम लोग का केक फुला फुला बनेगा। तो देखिए मैं अच्छा से फेंट ली हूँ। इसमें आप डाल देंगे चुटकी भर नमक और साथ में डाल देंगे एक चम्मच वेनिला एसेंस। वेनिला एसेंस ना हो तो इलायची को भी पीस के इसमें डाल सकते हैं और अच्छा से दो मिनट के लिए फेंट लेंगे। तो देखिए मैं दो मिनट के लिए अच्छा से फेंट ली हूँ। अब डालते हैं मैदा। मैदा को चलने करने के लिए मैं वो छलनी ली हूँ और छलनी में मैं तीन कप मैदा डाल रही हूँ और साथ में डाल देंगे एक चम्मच भर के बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डाल के अच्छे से सारे सूखे चीज़ों को अच्छा से चलनी कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें अच्छा से चलनी कर लेना है। चलनी करने से क्या होता है कि इसमें जो गुठलियाँ होती है वो निकल जाती है। तो इस तरीके से हमें अच्छा से चलनी कर लेना। चलनी करने के बाद अब बारी आती है मिक्स करने के लिए। तो मिक्स करने के लिए मैं एक पलटन ले ली हूँ और पलटन की सहायता से इस तरीके से हमें एक ही तरफ से मिक्स करते जाना है, दूसरी तरफ से नहीं घुमाना है, सिर्फ एक ही तरफ से हमें मिक्स करते जाना है। तो इस तरीके से हमें मिक्स करना है। तो देखिए घोल थोड़ा मोटा लग रहा है, इसके लिए मैं आधा कप दूध ली हूँ और दूध को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। दूध को एक ही बार नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसी तरीका से हमें अच्छा से फेंट लेना है। तो देखिए थोड़ा अभी भी गाढ़ा लग रहा है तो इसमें और थोड़ा सा दूध डालेंगे। तो इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा दूध को डालते जाएंगे और अच्छा से फेंटते जाएंगे। हमें बैटर ज़्यादा मोटा भी नहीं बनाना है और ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। तो इस तरीके से हमें अच्छा से फेंट लेना है। तो देखिए मैं अच्छा से फेंट ली हूँ।
तो हमें इस तरीके से अच्छे से फेंट लेना है। तो देखिए कितना अच्छा से गिर रहा है। तो इस तरीके से हमें बैटर तैयार कर लेना है। आधा कप दूध में दो चम्मच जैसे दूध बच गया है। तो आप क्या करेंगे, केक का टिन में डालेंगे। केक टिन तो नहीं है तो इस तरीके का मेरे पास अल्युमिनियम का बाटी था, तो इसी बाटी में मैं रिफाइंड तेल डाल दी हूँ और ब्रश की सहायता से रिफाइंड तेल को सब तरफ़ लगा देंगे। तो इस तरीके से हमें सब तरफ़ लगा देना है और इसमें आप डालेंगे बटर पेपर। बटर पेपर ना हो घर में तो इस तरीका का बच्चों लोग का जो मैथ बनाने वाला या तो ड्राइंग बनाने वाला कॉपी होता है ना, उसको इस तरीक़ा से काट लेंगे। तो देखिए मैं पेपर को काट के इस तरीके से लगा दे रही हूँ और इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तो ये देखिए हम लोग का बटर पेपर बन गया है। तो इसी तरीके से जुगाड़ करके हम लोग केक बनाएँगे। केक का जो घोल तैयार किए हैं उसको इस अल्युमिनियम की कटोरी में डाल देंगे। तो इस तरीके से हमें सारे घोल को डाल देना है और इस तरीके से टेप टेप कर देना है ताकि उसमें जो हवा भरता है वो निकल जाए। और केक बेक करने के लिए मैं इडली का साँचा ली हूँ और इसी में नमक डाल देंगे। नमक डाल के सब तरफ़ फैला देंगे। तो इस तरीके से हमें अच्छा से फैला लेना है और इसमें आप कोई ढक्कन या तो कोई स्टैंड रख सकते हैं। तो मैं इसमें स्टैंड रख रही हूँ। तो इस तरीके का स्टैंड ले लें और इस तरीके से बीच में रख के गैस के ऊपर रख देंगे और गैस ऑन कर देंगे। तो देखिए मैं गैस के ऊपर रख के गैस ऑन कर दी हूँ और ढक्कन बंद करके 10 मिनट के लिए गर्म होने देंगे। तो देखिए 10 मिनट हो गया है और इडली का मोल्ड गर्म हो गया है और इसमें जो घोल तैयार किए थे केक बनाने के लिए उसको डाल देंगे। तो सावधानी के साथ डालें, इडली का मोल्ड बहुत गर्म होता है। और 40 या 45 मिनट के लिए ढक्कन बंद करके केक को बेक होने देंगे और आँच हम धीमी ही कर देंगे और धीमी आँच में ही केक को बेक होने देंगे। तो देखिए 45 मिनट हो गया है, ढक्कन को खोल देंगे।
तो ये देखिए केक हम लोग का कितना अच्छा से पक गया है और अंदर तक कितना पका है उसको चेक करने के लिए टूथपिक या तो चाकू ले ले। तो मैं चाकू ले रही हूँ और चाकू की सहायता से इस तरीके से अंदर तक डाल के देखेंगे और ये देखिए चाकू साफ निकला, यानी कि केक हम लोग का अच्छा से पक गया है। केक ठंडा हो गया है, इसे अब उलाट देंगे। तो देखिए कितना अच्छा से नीचे भी कितना अच्छा से केक हम लोग का पक गया है। इसे आप उलाट के देखेंगे। तो देखिए कितना मुलायम सा हम लोग का केक बना है। इसे आप चाकू की सहायता से काट के देखेंगे कितना हम लोग का स्पॉन्जी केक बना है।
तो देखिए, ये देखिए हम लोग का केक कितना स्पंजी केक बना है। ये देखिए।
lamington बनाने के लिए केक को स्क्वायर शेप में काट लेना है। तो इस तरीके से चाकू की सहायता से स्क्वायर शेप में काट लेना है। तो देखिए मैं स्क्वायर शेप में काट ली हूँ। अब चलते हैं चॉकलेट सिरप बनाने की ओर। चॉकलेट सिरप बनाने के लिए इस गिलास से मैं एक गिलास पानी ली हूँ और इसमें आप डाल देंगे एक चम्मच भर के बटर और साथ में डाल देंगे तीन चम्मच कोकोआ पाउडर। तो इसमें मैं तीन चम्मच कोकोआ पाउडर डाल दी हूँ और इसको अच्छा से चला देंगे और इसे अभी तक मैं गैस में नहीं रखी हूँ। और इसमें आप डाल देंगे एक कटोरी पिसी हुई चीनी। पिसी हुई चीनी डाल के अच्छा से चला देंगे।
सॉसपेन को गैस के ऊपर रख देंगे और गैस ऑन कर देंगे। तो देखिए मैं गैस को ऑन कर दी हूँ और इस तरीके से चलाते जाना है, नहीं तो नीचे चिपक सकता है और अच्छा से उबाल आने देंगे। तो देखिए उबाल आ गया है। इसी तरीके से चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए चॉकलेट सिरप को पका लेंगे। तो देखिए ठंडा होने के बाद मैं कटोरी में निकाल।
lamington बनाने के लिए मैं नारियल का पाउडर ली हूँ, जिसे नारियल का बुरादा भी बोलते हैं। और एक टुकड़ा केक को लेंगे तो इस तरीके से चॉकलेट का सिरप में डिप करेंगे और इस तरीके से नारियल का पाउडर में लपेटते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरीके से हमें लपेटते जाना है। ये देखिए और एक मैं बना के दिखाती हूँ। एक टुकड़ा केक का लेंगे और इसी तरीके से हमें चॉकलेट का सिरप में डिप करेंगे और निकाल के नारियल का बुरादा में लपेटते जाएंगे इसी तरह से। ये देखिए इसी तरीके से सारे lamington को बना लेना है। तो ये देखिए हम लोग को सारे lamington बन के तैयार है। मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। घर में एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, ये बहुत ही डिलीशियस होता है, बच्चे बार बार इसी को खाने मांगेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।